Hello students, welcome to your online class. In previous classes we discuss about chapter 15 circle. Uh, we discuss about some basic concepts of circle. चलिए बच्चों अब कुछ एग्जाम्पल डिस्कस कर लेते हैं आपके और क्वेश्चंस भी। देखिए यह है आपका एग्जाम्पल नंबर टू, ओके, आपकी बुक से। इसका क्वेश्चन क्या है, in a circle of radius five centimetre A B and A C are two chords such that A B is equal to A C is equal to 6 centimeter. Find the length of the chord. ठीक है, अब देखिए डायग्राम आपका ये बना हुआ है, बोला क्या है इसमें, सर्किल है। देखिए सर्किल है, सर्किल में आपका ये सेंटर है, ये कॉर्ड है आपका, ए बी मान लिया, जो यहाँ बना हुआ है मैं उसी के अकॉर्डिंग आपको समझा रही हूँ। और यहाँ पे आप क्या करोगे, यहाँ रेडियस दिया है। अब देखो रेडियस मैंने बताया था, आप रेडियस ऐसे बनाओ, ऐसे बनाओ, ऐसे बनाओ, ऐसे बनाओ, हर जगह इसकी वैल्यू फाइव ही रहेगी, ये चेंज नहीं होगी सेंटर से आप रेडियस जब बना, आप जब रेडियस बनाते हो तब। ठीक है, ये आपका हो गया। अब यहाँ आप देखो मैंने वैल्यू पुट कर दी है यहाँ पे, क्योंकि आपका ए भी दिया हुआ है सिक्स, ये पुट डाउन है यहाँ पे, यहाँ पे भी सिक्स, ठीक, कॉर्ड है ये आपका, क्योंकि कॉर्ड आप चाहे कहीं भी बनाओगे वैल्यू आपकी सेम रहेगी, चाहे ऐसे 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 कहीं भी आप बनाओगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे आपका क्या है, बी, ये आपका वैल्यू मैंने एल माना हुआ है यहाँ पे। ठीक है बच्चों, देखिए बच्चों यहाँ आपका जो ये वैल्यू है ये है आपका एल, ये मैंने ये मैंने लेट किया हुआ है वैल्यू। ठीक, अब देखिए आपको यहाँ क्या करना है, यहाँ पे आप वैल्यू पुट डाउन करो। आप यहाँ देख रहे हो let L be the point of intersection of O A and B C, यहाँ ओ ए और बी सी का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, ओ ए बी सी का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन एल है हमारा। ठीक है, इसी तरह आप क्या करोगे, ये है, ठीक, ओ ए और B C, then B L is equal to L C हमारा होगा। अब देखिए यहाँ पे आपका जो है बी एल है और एल सी है, बी एल एल सी ये आपका सेम होगा। ठीक, ये जो आपका एंगल बन गया है ये है आपका राइट एंगल बन जाएगा। आप दोनों में देखो ए बी सी में, सॉरी बी एल ए में, मतलब टोटल आप देखोगे ए बी सी में, तो जिसमें आपका B L A ninety degree है और C L A ninety degree है। ये देखिए आप दोनों, दोनों नाइन्टी डिग्री आपका है। ठीक, इसमें आप देख रहे हो अब आपका जो ए एल, देखो ए बी की वैल्यू सिक्स है, ए बी आपका सिक्स है, बी सी सिक्स है, और ये आप क्या मान लोगे, हम इसको मानेंगे ओ एल जो हमारा ये पूरा है इसको हम मानेंगे एक्स, और हमें पता है हमारा रेडियस है हमारा फाइव, ठीक है। तो आपका जो पूरा ओ ए होगा ये होगा आपका फाइव, ओ एल हमने माना है यहाँ पे एक्स, तो हमारी इसकी वैल्यू ए एल की क्या होगी, ये होगी फाइव माइनस एक्स, ठीक है बच्चों, ये आपका है क्लियर। अब देखिए नेक्स्ट आपका क्या है, मैंने वैल्यू लिख दी यहाँ पे जो जो मैंने आपको समझाया। अब हम लेंगे in right angle triangle A L A L B में, ठीक है, और किसमें लेंगे, ओ एल बी में। ये छोटे छोटे जो आपके ट्रायंगल हैं ओ एल बी में, इसको आप देखो ध्यान से, ये जो आपका है, ठीक, इन दोनों में आप लोगे। अब आप क्या करोगे, पाइथागोरस थ्योरम आपको पता ही है क्या होती है, ठीक। तो यहाँ पे जब आप करोगे तो A B square equals to A B square equals to A L square plus L B square, ये आपका हो गया, ये आपका पाइथागोरस थ्योरम से हुआ है, ठीक है, जिसमें आपका होता है hypotenuse square is equal to perpendicular square plus base square, ठीक। इसी तरह आपका जो है ओ बी स्क्वायर है, O B square equals to O L square plus L B square, क्योंकि हमने दोनों ट्रायंगल में लिया, पहले हमने ए एल बी में लिया फिर हमने ओ एल बी में लिया, ये हमारा हो गया। नेक्स्ट हम अब क्या करेंगे, ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, A B square minus A L square यहाँ पे किया हुआ है, ये हमारा किया हुआ है इससे, ये इससे यहाँ पे वैल्यू लिखी हुई है। हम यहाँ पे क्या करेंगे, एल बी स्क्वायर की वैल्यू निकाल लेंगे। एल बी स्क्वायर हमारा जो होगा वो होगा A B square minus A L square, ठीक, ये हमारा होगा एल बी स्क्वायर। सेम इसी तरह आप कर लो इससे, अब इससे आप करो ओ बी स्क्वायर से एल बी स्क्वायर निकाल लो, L B square is equal to O B square minus O L square, ठीक है, ये आप लोग पुट डाउन कर लेना बच्चों अपने कॉपी में। अब देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमारी एल बी, एल बी की वैल्यू यहाँ पे मिल जाएगी हमें। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को इक्वल कर देंगे, means L B L B की वैल्यू सेम करेंगे यहाँ पे, means A B square minus A L square is equal to O B square minus O L square, ये आपका हो जाएगा यहाँ। तो अब आप क्या करोगे, यहाँ पे वैल्यू पुट डाउन करो, हमें ए बी की वैल्यू पता है, ए बी की वैल्यू हमारी क्या है यहाँ से, देखिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है हमारा, ये देखिए ए बी ए सी हमारा सिक्स है, ए बी की जगह हम यहाँ सिक्स लिखेंगे, six square minus A L हमने यहाँ से निकाल लिया था, ए एल देखिए ये है, फाइव माइनस एक्स हो गया हमारा square is equal to O B की वैल्यू हमारी कहाँ पे है यहाँ पे, ओ बी की वैल्यू आपकी है इसमें, ये देखिए ओ बी, ये आपका रेडियस है, इसकी वैल्यू हमें फाइव गिवन है। अब यहाँ पे ओ एल हमने लेट किया था एक्स, ये आपका हो गया। अब आप क्या करो, इसको सॉल्व कर लो इस इक्वेशन को, इसको सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स माइनस फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, इसमें ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा है, A square plus B square minus two A B equals to, अब यहाँ पे आपका है five square minus x square means twenty five minus x square. अब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका यहाँ पे आएगा टेन एक्स इक्वल्स टू, हमें क्या चाहिए, हमें
So here we have the value of x which is 1.4 centimeter. We know that OL is equals to x which is 1.4 centimeter and AL is which is this 5 minus x, 5 minus 1.4 centimeter. So we have the value of AL which is 3.6 centimeter. Now हम ये जानते हैं कि अगर हम सेंटर से किसी भी कॉर्ड पर परपेंडिकुलर डालते हैं तो वो उसको दो पार्ट में डिवाइड करता है इक्वल पार्ट्स में, और हमें यहाँ पे वैल्यू निकालनी है कॉर्ड बी सी की। सो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, ये आपका हो सकता है B C is equal to, यहाँ आपका होगा B C is equal to two into L C, मतलब आपका जो बी सी होगा वो एल सी का डबल होगा, मीन्स जो आपकी एल सी की वैल्यू होगी वही आपकी बी सी की वैल्यू होगी। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे आपको क्या पता है, now in triangle A L C, हम यहाँ पाइथागोरस थ्योरम से लगा सकते हैं। ए एल सी, यहाँ पे आप देखिए ये जो आपका है ये है right angle triangle A L C, ये जो आपका है A L C, this is right angle triangle. Now with the use of Pythagoras theorem we have L C square is equal to L C square is equal to A C square minus A L square. So यहाँ अगर हम वैल्यू पुट डाउन करते हैं, देखिए हमारी ए सी की जो वैल्यू है वो हमने निकाली थी यहाँ पे, ए सी की जो वैल्यू है वो आपको गिवन है जो है यहाँ पे सिक्स। देन आप यहाँ पुट डाउन कर दोगे, ए एल की जो आपकी वैल्यू है वो हमने फाइंड आउट करी है जो है थ्री पॉइंट सिक्स। अब आप यहाँ पे करोगे थ्री पॉइंट सिक्स, इसमें से जब आप डेसिमल हटाओगे तो अपॉन में टेन आ जाएगा। देन आप यहाँ पे क्या करोगे, वैल्यू पुट डाउन कर दोगे जो मैंने यहाँ पे रख दी है, ये है आपकी वैल्यू। ओके, अब देखिए यहाँ पे थर्टी सिक्स हम कॉमन ले लेंगे दोनों में से और ब्रैकेट में हमारा यहाँ बचेगा one minus thirty six upon hundred. Now Thirty six square root thirty six का होता है हमारा सिक्स। अंडर रूट में हम क्या करेंगे, हंड्रेड हमारा एलसीएम आ जाएगा। देन यहाँ पे हमें मिलेगा hundred minus thirty six upon hundred. So hundred minus thirty six equals to आपका यहाँ पे सिक्सटी फोर हो जाएगा। नाउ आप यहाँ देख सकते हो six into sixty four, six into sixty four upon hundred square root में है ये। अब सिक्सटी फोर आपका जो होता है एट हो जाएगा, यहाँ पे बाहर आएगा तो हंड्रेड का हो जाएगा आपका टेन। नाउ आप क्या करोगे, अब इसको आप कैंसिल आउट कर लो। ऐसे देखिए मैंने जैसे किया, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन। देन हमें मिलेगा आप twenty four upon five equals to four point eight. B C की वैल्यू जो हमारी है, देखिए यहाँ पे मैंने जो यहाँ पे कहा था आपसे, बी सी जो होगा हमारा एल सी का डबल होगा। ठीक है बच्चों, अब यहाँ जो आपकी वैल्यू आएगी B C equals to two into four point eight, this is four point eight हमारा क्या है, हमने वैल्यू पुट डाउन कर दी है यहाँ पे एल सी की, तो आपका आंसर जो आएगा B C equals to nine point six. So this is a required answer of your question. Okay students.